हेलो फ्रेंड आप देख रहे हैं मीरा टीव चैनल हमारे इस चैनल में आपका बहुत दोश्वागत है फ्रेंड आप लोग को पता है कि रचा बंधन का तहवार आ रहा है तो रचा बंधन के तहवार पे अपने घर में खुद से मिठाई बनाएं आज में अपने कीचन में ब्रेट रस मलाई मिठाई बनाने जारी हूं तो चलिए फटाफ़ण बनाना सुरू करते हैं यहां पर देखिए और साथ में दूगिलश दूध है अधा कटोरी चीनी है और यहां पर देखिए बनीला कस्टेट पाउडर है इसका बहुत बड़ा रोल है तो चलिए अब मिठाई फटाफट बनाना सुरूर करते हैं एक पुझे लेना है चाकू ब्रेट के जो किनारे का ब्राउन पाठ है इसको काट के टिकालने ना है इसको फेकने की ज़रूरत नहीं है इसको भी आप चाहे तो चासनी में बना के खा सकते हैं या फिर दूट के साथ इसको खा सकते हैं किनारे का ब्राउन पाठ निकालने के बार अब मैं ब्रेट में 20 से कट करूँगे दो भाग इसको करना है तिन को ना देखे इस तरीके से अब चलते हैं गैस के तरफ तो गैस पर देखे कडाही रख दी हूँ अब मैं इसमें डालूँगी दो गिलास दूद और दूद को उबलने देना है तो देखे दूद उबल गया है अब मैं इसमें डाल देती हूँ चीनी चीनी डालके अच्छे से चला लेना है ये दूद में चीनी अच्छे से घुल जाए देखे फ्रेंट दूद भी अच्छे सुबल गया है और चीनी भी अच्छे से घुल गया है दूद में अब मैं इसी दूद में से आधा कटोरी दूद निकालोंगी अब ये दूद क्या होगा मैं आगे आपको दिखाती हूं यानि इसी दूद में बनिला कर्ष्टेट पाउडर दो चमज डालके अच्छे से घोल लेना है मुझे अगर मैं डारेट बनिला कर्ष्टेट पाउडर दूद में डालूंगी तो जम जाएगा गुटली बन जाएगा इसलिए मैं दूद निकाली हूं कि दूद थोड़ा ठंडा हो जाए फिर मैं उसमें दो चमज डालके मिला लती हूं देखे दूद थंडा हो गया है अम मैं इसम आधेट क कहुल भूल डाल कि मैं घड़ाऊब है जैसे में बनिला कर्ष्टेट पाउडर को घॉल डाली हूं आँ इसे दूद गणा हो गया है अभी मुझे इसको दो मिनिट तक और पकाना है कि दूद्वें मिनिट कि दकी दो मिनिट हो गया है इसको पकते हुए उप मैं गैस एक कटोरी में जेर चम्मश मलाई है, ताजा मलाई है. अब इसी में मैं डालूँंगी 2 चम्मश मिल्क पाउडर. अब इसको डालके अच्छे से फिटके मिला लेना है. पेटने के बाद अब मुझे एक एक करके ब्रेट का टुगडा लेना है उस पे अच्छे से लगा देना है देखें इस तरीके से लगा के और दूसरा ब्रेट का टुगडा उठाना है इस पे अच्छे से चिपका देना है रखें ये खूलेना इसी तरीके से सभी ब्रेट पे लगाना है और दूसरा ब्रेट उठाके इस पर अच्छे से सिट कर देना है यहां पर देखे मैं सभी ब्रेट पर मलाई लगा के रग दी हूँ अब मुझे लेना है एक प्लेट और इसी प्लेट में बनिला कर्ष्टेट पाउडर का जो मैं मलाई बनाई हूँ उसको मैं थोड़ा प्लेट में निकालूंगी ज्यादा नहीं दो से तीन चम्मश बस खाली और यहां पर देखे मैं एक कटोरी में आदा कटोरी दूद ले हूँ एक गरम दूद है यानि ठंडा हो गया है अब इसी दूद में जो मैं ब्रेट रखी हूँ अच्छे से इस मलाई लगा के उसको डूबाना है डूबा के इसी प्लेट में रखना है वापस से देखे इस ज्यादा देर तक दूद में नहीं रखना है नहीं ब्रेट गल जाएगा बस पटाग से दूबा के निकाल लेना है अब इसके उपर मैं जो बनाई हूँ मलाई उसको डालूँगी दिखे फ्रेंड मिठाई तो बनके तयार हो गया है दिखे मिठाई देखने में अच्छा लगे उसके लिए मैं यहाँ पे गानिश कर देती हूँ बदाम से बदाम से गानिश करने के बाद केसर के एक दो धागे से मैं गानिश कर देती हूं तो और देखने में अच्छा लगेगा देखी फ्रेंड मिठाई बनके एकदम तयार हो गया है यह मुह में जाते ही मिठाई खूल जाएगा क्योंकि ब्रेड रस मलाई मिठाई है मैं आपको चमश में उठा के दिखाती हूं कि देखे कितना सॉफ्ट कितना मुलाई मिठाई बना है बहुत ही बेहतरी मिठाई बना है फ्रेंड आप लोग पी अपने किचन में एक बार जरूर ट्राइग कीजिएगा आप लोगो ब्रेड रस मलाई मिठाई कैसा लगा कमेंट बाउक में कमेंट तरके जरूर बताए अगर वीडियो पर संद आए तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल पर पहली वारा हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मैं मिलूंगी अगले वीडियो में एक नए अगरे देश्पी के साथ तक देखे थाइंक त्रेंट